नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? बिग ब्रेकिंग न्यूज है। सबसे पहले अपडेट आप तक हमेशा की तरह हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से ही प्रोवाइड कराई जा रही है। Haryana teacher eligibility test HTET 2020 के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस शुरू हो गया है। अभी अभी बिल्कुल साढ़े सात बजे ये लिंक एक्टिवेट किया गया है हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड Bhiwani की तरफ से, और सबसे पहले अपडेट आप तक पहुंचाई जा रही है हमारे इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sure Success के माध्यम से। ऑफिशियल वेबसाइट देखिए हरियाणा टेट डॉट इन, यहाँ पे आपको इनके लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। ये देखिए क्विक लिंक्स में रजिस्ट्रेशन लॉगिन, यहाँ क्लिक करके आपको इनके लिए आवेदन करना है। और जहां तक इसके इंफॉर्मेशन बुलेटिन की बात है, ये देखिए यहां क्लिक करके आप इसके इंफॉर्मेशन बुलेटिन का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ये है इसका इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो बिल्कुल अभी अभी जारी किया गया है। ये देखिए सबसे पहले दी गई है एप्लीकेशन फीस जो कि हमेशा की तरह काफी ज्यादा है। एससी और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं जिनके पास हरियाणा का डोमिसाइल है, अगर वो एक लेवल के लिए आवेदन करते हैं तो पाँच सौ रुपये, दो लेवल के लिए नौ सौ रुपये और तीनों लेवल के लिए आवेदन करते हैं तो बारह सौ रुपये। जहां तक लेवल की बात है, पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी, ये तीन अलग अलग लेवल हैं। For all candidates except SC, physically handicapped of Haryana domicile. Physically handicapped और एससी कैटेगरी को छोड़ के बाकी जो कैंडिडेट्स हैं जिनके पास हरियाणा का डोमिसाइल है या नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सभी के लिए कॉमन फीस है। एक लेवल के लिए आपको आवेदन करना है तो एक हज़ार रुपये फीस लगेगी, दो लेवल के लिए अट्ठारह सौ और तीनों लेवल के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो चौबीस सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फीस यहाँ जमा करानी होगी। और हरियाणा से बाहर के जो कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो एससी कैटेगरी से हों चाहे फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी से, उन्हें कोई भी छूट फीस में नहीं दी जा रही। उनके लिए भी एक हज़ार, अट्ठारह सौ और चौबीस सौ रुपये फीस निर्धारित की गई है एक, दो या तीनों लेवल के लिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस बिल्कुल आज अभी से शुरू हो गया है। लास्ट डेट है चार बारह दो हज़ार बीस और करेक्शन करने की अंतिम तिथि है पाँच बारह दो हज़ार बीस से आठ बारह दो हज़ार बीस। तो आपको करेक्शन करने की नौबत ही न आए या जरूरत ही न पड़े तो आप सारी इंस्ट्रक्शंस ध्यान से पढ़ के इनके लिए आवेदन करें। और जहां तक एडमिट कार्ड की बात है, तेईस दिसंबर दो हज़ार बीस को आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे Bhiwani बोर्ड की तरफ से। एग्जाम डेट पहले ही अनाउंस कर दी गई थी, वो आपने देख ही ली होंगी, जो कि है देखिए यहाँ भी दी गई है एक नोटिस के माध्यम से, आज भी जारी की गई है एग्जाम डेट। ये देखिए दो एक दो हज़ार इक्कीस और तीन एक दो हज़ार इक्कीस शनिवार और रविवार को आपका HTET का एग्जाम होना है। कहाँ कहाँ और किस लिए HTET कराया जाता है ये यहाँ दे दी गई है, एलिजिबिलिटी दे दी गई है। जो HTET का लेवल वन है वो प्राइमरी टीचर्स के लिए है, पहली से और पांचवीं तक का अगर आपको शिक्षक बनना है। लेवल टू है छठी से आठवीं तक, जिसे हम टीजीटी के नाम से जानते हैं, और लेवल थ्री है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जिसे हम पीजीटी के नाम से जानते हैं, नौवीं कक्षा से और बारहवीं कक्षा तक बच्चों को पढ़ाने के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे अगर आपने पीजीटी क्लियर कर लिया तो।
इसके बाद सभी के लिए मिनिमम रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन है। सबसे पहले पीआरटी के लिए देखिए, कक्षा एक से पाँच तक का शिक्षक अगर आपको लगना है, लेवल वन की बात कर रहे हैं, तो इनके लिए क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है ये देखिए, senior secondary with at least 50% marks and passed और appearing in final year of second year diploma in elementary education. तो दोस्तों टेन प्लस टू आपने कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ, और उसी के साथ साथ जेबीटी या डीएड के फाइनल ईयर या सेकंड ईयर में अगर आप हैं तो इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। या फिर आपने ट्वेल्थ क्लास कर रखी है पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ और आप डीएड या जेबीटी के सेकंड ईयर में हैं तो भी आप ये पेपर दे सकते हैं। या आपने सीनियर सेकेंडरी कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ और उसी के साथ साथ आप फाइनल ईयर में है जो चार साल का कंबाइंड कोर्स कराया जाता है एनसीईआरटी के द्वारा, या आपने ट्वेल्थ कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ और सेकंड ईयर में है आप डीएड या जेबीटी स्पेशल एजुकेशन के, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है और फाइनल ईयर में है आप डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के, तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक कंडीशन और है यहाँ, ये देखिए, मैट्रिक विद हिंदी संस्कृत और senior secondary graduation post graduation with Hindi as one of the subject. Hindi या संस्कृत के साथ आपने दसवीं कक्षा जरूर से जरूर की हो, दसवीं नहीं की है तो आपने ट्वेल्थ कर रखी हो या ग्रेजुएशन कर रखी हो या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी हो, इनमें से एक भाषा हिंदी या संस्कृत आपके पास जरूर से जरूर हो, ये ध्यान रखिएगा। बाकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं उनमें जो एस सी, बी सी और डिफरेंशियली एबल्ड कैंडिडेट हैं उन्हें पाँच प्रतिशत की छूट मिल जाएगी। जहां पैंतालीस प्रतिशत अंकों की आवश्यकता होगी वहां बयालीस पॉइंट सात पाँच प्रतिशत अंक भी हैं इन कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए, तो भी वो इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये आप देख लीजिएगा। इसके बाद बारी आती है टीजीटी की। तो यहाँ आप देखिए बीएड वालों को अलाउ नहीं किया गया है पीआरटी का HTET देने के लिए। आपके कमेंट आएंगे कि हमने बीएड किया है, क्या हम पीआरटी या लेवल वन का एग्जाम दे सकते हैं? तो आप नहीं दे सकते, यहाँ नहीं दी गई है ऑप्शन। बाकी इसके बाद कोई अपडेट आएगी तो वो हम आपके साथ हमेशा की तरह सबसे पहले शेयर करेंगे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। अब देख लीजिए टीजीटी के लिए क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है। अलग-अलग सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग दी गई है, तो हम एक सब्जेक्ट देख लेते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप अपना सब्जेक्ट देख लीजिएगा और फिर आप आवेदन कर लीजिएगा। टीजीटी सोशल स्टडीज की दी गई है, इसके लिए BA, BCom and second year diploma in elementary education और BA BCom with at least 50% marks and 2 year bachelor in education in accordance with NCTE regulation 2007।
तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर बी ए बी कॉम पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ आपने कर रखी है और two year bachelor in education आपने कर रखा है तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप फाइनल ईयर में है बी एड के तो भी आप आवेदन कर सकते हैं और आपका क्लियर हो तो आप कर ही सकते हैं। या फिर आपने टेन प्लस टू कर रखे, ट्वेल्थ कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ है और चार साल का बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन कर रखा है तो भी आवेदन कर सकते हैं। या आपने प्लस टू कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ, चार साल का बी ए बी कॉम ई एड कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। B A B com at least fifty percent marks and two year B Ed special education आपने कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, in case of B A B com in addition to English a combination of at least two subject with least fifty percent marks in aggregate. तो ये सिर्फ सोशल स्टडीज के लिए हैं, बाकी के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट होंगे। आपको जिसके लिए आवेदन करना है उस हिसाब से आप देख लीजिएगा। और उसी के साथ साथ मैट्रिक विद हिंदी संस्कृत और senior secondary graduation post graduation with Hindi as one of the subject. इसी तरह से टीजीटी साइंस के लिए कुल मिला के बात ऐसी है, बीएड वाले टीजीटी के लिए आवेदन कर सकते हैं, डीएड जेबीटी वाले पीआरटी के लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसके बाद हम देखेंगे एलिजिबिलिटी पीजीटी के लिए क्या निर्धारित की गई है। ये टीजीटी के ही अलग-अलग सब्जेक्ट्स की चल रही है, TGT physical education, TGT home science, TGT art, TGT music, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद आ गया है level three post graduate teacher PGT, वो English, Hindi, geography, home science, sociology, psychology, Punjabi, Urdu और हिस्ट्री। अगर आपको इन सब्जेक्ट्स का टीचर लगना है तो ये क्वालिफिकेशन आपके पास हो, ये देखिए, तो आप लेवल थ्री दे सकते हैं। इसके बाद पीजीटी पॉलिटिकल साइंस का दी गई है, पीजीटी संस्कृत की, PGT biology, PGT physics, PGT chemistry. तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप एलिजिबिलिटी देख लीजिए। जो कॉमन सी है Hindi, English, geography, home science वगैरह की, ये देखिए। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होनी चाहिए कंसर्न सब्जेक्ट में कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ, और उसी के साथ साथ बीएड की डिग्री आपके पास हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। और उसी के साथ साथ मैट्रिक विद हिंदी संस्कृत और senior secondary graduation post graduation with Hindi as one of the subject, consistence good academic record. तो ये क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है पीजीटी के लिए। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप देखिए, संस्कृत के लिए एमए संस्कृत में आपने कर रखे पचास प्रतिशत अंकों के साथ। इसी तरह से PGT biology, PGT physics, PGT chemistry, PGT mathematics, PGT commerce, PGT economics, PGT music, PGT fine arts, PGT computer science, PGT physical education के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन है, आप देख सकते हैं। और जहां तक स्कीम स्ट्रक्चर है एग्जाम का, सबसे पहले पीआरटी का दिया गया है। ढाई घंटे का आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, एक सौ पचास क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तीस क्वेश्चन तीस नंबर के चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोगी से आएंगे, लैंग्वेज हिंदी से पंद्रह और इंग्लिश से पंद्रह क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, टोटल तीस क्वेश्चन तीस नंबर। जर्नल स्टडीज से तीस क्वेश्चन तीस नंबर, और मैथमेटिक्स से 30 क्वेश्चन 30 नंबर, एनवायरमेंटल स्टडीज से 30 क्वेश्चन 30 नंबर। जो जनरल स्टडीज के 30 क्वेश्चन होंगे उसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से 10 क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग एबिलिटी से 10 क्वेश्चन आएंगे और हरियाणा जीके एंड अवेयरनेस से 10 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके 150 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 150 नंबर के और 60% पासिंग मार्क्स लेना आवश्यक है। ये देखिए क्वालिफाइंग मार्क्स दे दिए गए हैं, 60% मतलब 90 नंबर लेने आपको आवश्यक हैं। और एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं, डिफरेंशियली एबल्ड या फिजिकली चैलेंज्ड हैं, हरियाणा डोमिसाइल वाले, उनके लिए बयासी नंबर लेने आवश्यक हैं। For schedule caste and differentially abled, physically challenged and of other state there shall be no negative marking, उनके लिए 60% अंक लेने आवश्यक हैं। तो आप देख लीजिएगा नेगेटिव मार्किंग नहीं है इसमें। इसके बाद टीजीटी के लिए जो सिलेबस है या किस हिसाब से कहां से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो देखिए। चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोगी से 30 क्वेश्चन 30 नंबर, लैंग्वेज हिंदी से 15 क्वेश्चन, इंग्लिश से 15 क्वेश्चन 30 नंबर के, जनरल स्टडीज 30 क्वेश्चन 30 नंबर, इसमें शामिल है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 10 क्वेश्चन, रीजनिंग एबिलिटी के 10 क्वेश्चन, हरियाणा जीके एंड अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन। सब्जेक्ट स्पेसिफिक 60 क्वेश्चन 60 नंबर, या जिस सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन करेंगे उस सब्जेक्ट से 60 क्वेश्चन 60 नंबर के आपसे पूछे जाएंगे। टोटल 150 नंबर का आपका पेपर होगा और 150 ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा। इसके बाद ये देखिए पासिंग मार्क्स वही है सेम 60% आपको लेने आवश्यक है 90 नंबर। बाकी एससी और डिफरेंशियली एबल्ड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए बयासी नंबर लेने आवश्यक है। इसके बाद पीजीटी की जहां तक बात है, इनके लिए क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे 150 क्वेश्चन और ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा। 30 question child development and pedagogy से 30 नंबर के, हिंदी लैंग्वेज से 15 क्वेश्चन, इंग्लिश लैंग्वेज से 15 क्वेश्चन, टोटल 30 क्वेश्चन 30 नंबर के, जनरल स्टडीज से 30 क्वेश्चन 30 नंबर के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 10 क्वेश्चन शामिल हैं इसमें, रीजनिंग एबिलिटी के 10 क्वेश्चन शामिल हैं, हरियाणा जीके और अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन शामिल हैं, सब्जेक्ट स्पेसिफिक के 60 क्वेश्चन 60 नंबर के, तो टोटल 150 नंबर का आपका ये पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। Nature and standard of questions यहाँ दे दिए गए हैं, ये आप यहाँ से देख सकते हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स वही हैं 60%, एससी और पीडब्ल्यूडी के लिए 55% मतलब बयासी नंबर 150 में से। और जो आपके एग्जाम की टाइमिंग होगी वो आपके एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग होगी। 2 जनवरी और 3 जनवरी को आपके ये एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक और शेयर करें, और ऑनलाइन आपको इनके लिए कैसे आवेदन करना होगा वो जानकारी भी कल बिल्कुल विस्तार से आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी जाएगी। उसके लिए कर लें आप चैनल को सब्सक्राइब। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।